हेलो इस्टुडेंट, एपी परमा एजुकेशन नालेज में आप सब का फिर से स्वागतियों विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए यहाँ पर आपको आज Human Hearts के बारे में बताएगा मानो हिर्दे के बारे में आपको बताएगा इसमें आपको दोनों लैंगोज का यूज होगा अग्दमनार मुलभासा में आप सीखेंगे धड़ा धड़ से तो वीडियो में बने रहें और UPP, Railway, SSC तमाम कुश्चनों में Transparent करके दिखाया जा रहा है कि हिर्दे उसका जो है मानो में कहां पे हैं तो यहाँ पर हिर्दे के बारे में जानते हैं मानो में हिर्दे कहां पाया जाता है तो मानो में हिर्दे जो होता है उसके दोनों फेफडों के Midpoint पे यहाँ उसके दोनों फेफडों का Midpoint है आप देख होता है तो हिर्दे कहां पाया जाता है मानों में मानों में हिर्दे पाया जाता है दोनों फेपड़ों के मत में और बाइं तरफ थोड़ा सा जुका होता अगर वीडियो आपको समझना आए तो वीडियो को बार बार रिवाइज करके देखिए जिससे आपको आने वाली वीड तो याहे के जो हैं Jorge जो होता है दोनों वेफ्डों के लाइंतर फोड़ासा जुका होता यह जो दिखाई देरा है यहेर के इसलिक्टर है और थोड़ासा हम देखते हैं अगे ट्रांस्पोर्ट के साथ साथ जो है उसमें जो है आक्सीजन, कार्बन डायर्साइड और जो ही मिंडरल से तक क्या करने हैं पहुंचा रही है तो हिर्दे का इस्टेक्चर कुछ जो है अगर इस्टेक्चर की बात किया जाए तो यहां आप देख रहे हैं यह नार्मल जो है एक मुठी के आकार का होता है ठीक है यह एक मुठी के आकार का होता है लेकिन आजिकल जो है इसका सेंबल जो है फिल्मों में और सब जगें दुसी तरह से सोकिया जा रहा जैसे कि हम यहां पर दिखाए दे रहे हैं कि जो है इसका हिर्दे का सिंबल जिसे हम दिल भी कहते हैं हर्ट भी कहते हैं कुछ ऐसी तरह से दिखाई दे रहा है जो कि इसका हर्ट का कोई ये जो है चितर नहीं है लेकिन लोग जो है दरसानी के लिए ऐसा बनाते हैं और भी डिजाइन बनाते हैं ठीक है जो भी बनाते है अपना वो ठीक है उनका अपना फिल्मी है हम लोग तो साइंस में है सब कुछ सीखते चलते हैं दिल की तरफ बढ़ते चलते हैं चलिए आगे की तरफ थोड़ा सा और देखते हैं ये देखिए हीरते का और अच्छा सा इस्टेक्चर आपके सामने आ गया पूरा लग रहा है क यहां यह जो है एक मुठी के आकार कहा है और इसमें जैसे पूरे एक इंजन की तरह आपके सामने रख दिया गया तो इंजन के सामने समात रखने के मतलब यह कुछ है जिसके अंदर से काम होगा तो आप से यहां बहुत सारे कुछने पूटप की जाएंगी घवराइए मत यह बस देखते रहिए आप तो यह हिर्दे है हिर्दे का आप देख रहे हैं मानुसरीर में अब यहां हिर्दे की पूरी इस्टेक्चर आपके सामने आ गई तो सब कई बार कुछा जाता है हिर्दे किस मसल से बना होता है तो यह सबसे इंपॉर्टेंट कुछन हिर्दे किस मसल से बना होता है, तो हिर्दे जो होता है, कार्डियक मसल का बना होता है, किस मसल का, कार्डियक मसल, हम लिख दे रहे हैं यहां, कार्डियक, कार्डियक मसल, यह कार्डियक मसल का बना होता है, यह कोशन पुटप किया जाता है आप से, हिर्दे किस मसल से बना होता है तो हिर्दे जो है काडियक मसल का बना होता है काडियक मसल क्यों कहते हैं ये मसल्स जो होती हैं किसी पर निर्वर नहीं होती है ये मसल्स किसी पर निर्वर नहीं होती ये अपनी इच्छा अंसार जो है तो नार्मल आप लोग जानते हैं कि एक मिर्ट में 60 सिकंड होते हैं एक मिर्ट में 60 सिकंड जो होते हैं इस 60 सिकंड में हिर्दे जो है नार्मल जो है 72 टाइम मतलब 72 बार हिर्दे क्या होता हमारा धड़कता है तो 60 सिकंड में हिर्दे हमारा कितनी बार धड़कता है 72 बार धड़कता है ये कुश्चन आपसे नार्मल पूश लिया जाता है ये बहुत जर्नल कुश्चन है छोटे-चोटे बच्चे भी जाते हैं फिर आपको पूछा जाएगा कि हिर्दे में जो आक्सीजन वाले ब्लड आते हैं जो अन आक्सीजन वाले ब्लड आते हैं जिने हम पेवर ब्लड और अन पेवर ब्लड कहते हैं ओ कहां से आते हैं ठीक है तो इसमें आपको बहुत सिंपल सा दिखाई दे रहा है जिस बेंस रेड रेड मतलब लाल है जहां जहां पर बेंस लाल है यहां है यहां है ठ मतलब जिसे पेवर सुध बलड कहा जाता है या इस इस रेड़ वाले में सुध बलड होते हैं, जो आप बलू कलर क rêhoo कहा हैं, इन सब में जो oxygen का molecule कमोते हैं और carbon dioxide के molecule ज़ादा होते हैं इसमें जो है असुध blood होते हैं या कह सकते हैं आप जो blood सुध नहीं होते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं कि सुध blood कहां से आता है तो हमारे सुसन करते हैं सुसन के पस्चाथ हमारे फफ़डों में oxygen और Y-U की तमाम मात्राएं जाते हैं वहाँ पर AVI एक structure होता है आग से transparent होकर जो होती है रुधिर वाहिनिया वहाँ से अपने रुधिर में hemoglobin जो होता है Hemoglobin जिसे E sled चपते है Hemoglobin जो होता है oxygen के 4 molecules को क्या करता है Attached करता One hemoglobin occurred to oxygen के 4 molecules ये भी question आप से पूछा जा सकता है, ये high level का हो जाता है कि एक hemoglobin oxygen के कितने molecule को attach करता है, तो एक hemoglobin oxygen के 4 molecule को attach करता है, और हम आगे देखते हैं, इसमें जो blood आ रहे हैं, सुध बलड तो वो कहां से आ रहे हैं, फेफडे से आ रहे हैं, यहां लिखा गया है oxygenated blood from lungs, मतलब सुध oxygen वाले, जो blood है, oxygen वाले जो blood है, वो आ रहे हैं, कहां से, फेफडे से, आउब वहां से आएँगे, इसके अंदर खतम हो जाएगा ये oxygen यूज हो जाएगा, तो वही blood फिर से जो है, दूसरे veins के मार्ध्यम से जो है, de oxygenated blood जो हता है, पूरे सरीर से जो है, और चला आएगा कहां में फिर से हीरदे में, और फिर से हीरदे से होते हुए यह चला जाएगा, कहां फेफडे में, यहां से धेखिए, यह वाले बेंस निकली है, यह वाले, ठीक है, और यह कहां जा रहे हैं, Deoxygenated Blood तो आज के वीडियो में इतना ही, अगर आपको आंत्रिक श्ट्रक्चर जरूर मिलेगा, और चैनल को सस्क्राइब करें, कमेंट करें, और लाइक करें, धन्यवाद